आज की वीडियो में हम लोग लगाएंगे 10 math का questions जो कि आपको NTPC exam, group D exam के लिए बहुत ही helpful रहेगा तो चलिए लगाते हैं test पहला question दिया गया है कि एक समधी भुज, तिरभुज का परिमाप 32 cm है इसका आधार समान भुजाओं का 6 बटे 5 गुना है तो इसका आपको बताना है कि छेतर फल ग्याद कीजे या मतलब कि इसका आपको छेतर फल ग्याद करना है तो चलिए इसे solve करते हैं हम सबसे पहले तो समधी बाहु तिरभुज का मतलब ही होता है कि जैसे ये तिरभुज बना तो इसके ये दो भुजाएं आपस में बराबर होंगी और एक अलग नापकी भुजाएं होंगी तो कहता है कि इसका आधार जो है ये बेस समान भुजाओं का 6 बटे 5 गुना यानि कि समान भुजा समान भुजा और इसका जो आधार है तुलना किया जा रहा है कि समान भुजा का 6 बटे 5 गुना तो जिससे तुलना की जाती है आप उसे एक ऐसा digit मान लीजे जो कि इसके हर में जो कि 6 बटे 5 यानि कि 5 से पूरा-पूरा कट जाए तो आप इसे 5X मान लीजे तो इसका आधार कितना हो जाएगा 5X का 6 बटे 5 करेंगे तो ये 6X हो जाएगा यानि ये भी 5X ये भी 5X और ये 6X तब इसका पैरिमीटर यानि कि परिमाप कितना हो जाएगा तो 5 और 5, 10 और 6 कितना हो जाएगा 16X 16X इक्वल टू कितना हो जाएगा 32 इसे कट कर दीजे तो X का मान कितना हो जाएगा 2 अब अगर x का मान 2 आ गया तो आप यहाँ पे आप देखिए 2 का मान रखेंगे यह 5x चुकी था तो यह 10 हो जाएगा यह भी 10 हो जाएगा और यह 6x था तो यह हो जाएगा 12 अब इसका 6 तरफल कह रहा है समधिवूज का तो 6 तरफल होता हाफ गुने आधार गुने उचाई तो आधार तो आपको मालूम हो गया लेकिन इसकी हाइट तो भी मालूम नहीं है तो जब हम इस पे लंब देते है ना तो यह हाफ हाफ बट जाता है तो यह भी 6 यह भी 6 अब इस वाले तिरभूज में आप इसे ध्यान से देखिए कि यह 6 यह 8 तो यह कितना होगा तो अगर आप ऐसे पैथागोरस परमेश्य याद है तो 6, 10 और यह 8 होगा लेकिन फिर वे हम इसे निकाल लेते हैं तो कैसे निकाल लेगे इसका फर्मूला क्या हो जाएगा इसमें तो छेतरफल के लिए क्या हो जाएगा छेतरफल के लिए हो जाएगा half into आधार आधार कितना है 12 उचाई कितना निकला 8 अब इसे कट कर दीजे 4 टाइम में तो आंसर कितना आ जाएगा 48 cm2 यह हो जाएगा आंसर option number C दूसरा question है कि एक दुकांदार हर 4 महिने में एक बार 10 परतिशत की छूट देता है यदि कोई व्यक्ति इस योजना के तहत एक वस्तु को दिसंबर में 25,515 रुपईये में खरीदता है तो जनवरी में उस वस्तु का प्रारंभिक मूल क्या था मिन्स की मान लिया जाए जनवरी में उसका कुछ रेट था एक्स मान लीजे और दिसंबर में किसी ने खरीदा कितने में 25,515 में इतने रुपईये में तो आपसे पूछा कि जनवरी में उसका रेट क्या था जबकि दुकांदार क्या कर रहा है हर 4 महिने पे 10 परतिशत की छ होते हैं और 4-4 माह पे वो छूट देगा तो कितनी बार छूट देगा तीन बार छूट देगा तो एक्स हो गया जनवरी का मुल अगर फर्स्ट चार महने में देगा 10 पर सिंट का छूट तो लेगा यानि कि बेचेगा कितने में 90 पर सिंट में फिर सेकेंड चूट देगा आपका आठ महना में पूरा होने पे यानि कि चार-चार महने पे दे रहा है तो फिर 90% और एक बार फिर से देगा 90% तो हो गया दिसम्बर आ गया और यह हो गया 25515 यहां से आप इसे कट कर लीजे तो यह कितना हो जाएगा 0, 0 और 0 यह कट हो जाएगा 3, 0 अब इसे आप सॉल्व कर लीजे क्रॉस में मल्टिप्लाई करके सॉल्व कीजेगा तो आपका आंसर आ जाएगा 35,000 रुपीज आंसर ओप्सन नमबर बी अगला कूशन दिया गया है कि X, Y और Z कि AYU का योग है 27, X, Y से 2 वर्स बड़ा है और Y की आयू Z से 2 गनी है तो Y की आयू ग्यात करें तो चलिए X, Y और Z हमने मान लिया कहता है X जो है Y से 2 वर्स का बड़ा है और Y जो है Z से 2 गना है तो आपना Z को अगर A मान लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा दोगना 2A और इससे ये दो बर्स बड़ा है तो 2A पलस कितना हो जाएगा 2 अब तीनों के आयू का योग अगर निकालें तो कितना हो जाएगा 5A पलस 2 इक्वल टू योग कितना है 27 अब 5A इक्वल टू इस 2 को इ तो Y की आयू कितना? 2A हमने लिखा है, तो 2 इंटू 5 कितना हो जाएगा? 10 एर हो जाएगा इसका आंसर, option number C. अगला है question, कहता है कि P और Q करमसा, 1400 रुपया और 1800 रुपया के निवेस के साथ, एक साजीदारी में परवेश करते हैं, वे लाव के आधे हिस्से को व्यावसाय के संचालन के लिए रखते हैं, और सेस हिस्से को अपने निवेस के अनुपात में बाट लेते हैं, यदि लाव म उनके हिस्सों का अंतर 47 है, तो कूल लाव याद करें, तो चलिए, P और Q, यहां तक कि यह भी नहीं मालूम है कि कितने एर तक चलाया नहीं चलाया, लेकिन कुछ लिखा नहीं तो दोनों समय के लिए चलाया गया है, तो यह लगाया 1400 रुपया, और यह लगाया 1800, अब जित इस रेशियो में आप पूंजी को लगाते हो, उसी रेशियो में आपको benefit भी मिलेगा, तो इसी रेशियो में benefit मिलेगा, दोनों में क्या x इंकलूड कर दीजे, अगर total benefit की बात करें, तो वो कितना हो जाएगा, 16 x, दोनों को जोड दीजे, अब इसमें क्या कहता है, वो आध की नुशारब के नुशारों को तो हिए जाएंगे अब के लाब में उन्दोनों के अंतर्ब कितना हो जाए गा 47। तो टोटल लाब बताईंगे। चलिए लाब और थे मना के लिए विल recognize पूजी उसी मिलेगा 9 कितने में 16 में तो 8 में कितना इसे कट कर दीजे यहां पे 2 और यहां पे यह 2 तो 7 by 2 और इसका 9 by 2 आ गया ratio अब अगर तो जब आप इन दोनों का अंतर करेंगे तो देखेंगे कि अंतर भी कितना का आ मात 1 का ही अंतर आ रहा है आपका तो अंतर 1 यानि कि X लिख सकते आप और अंतर कितने का है 47 का है अंतर तो X का मान 47 हो गया और आपसे पूछा गया तो टोटल लाव तो टोटल लाव कितना है 16 X न यानि 16 x 47 आप इसे लिख सकते हैं अब दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो 752 रूपीज आ जाएगा इसका आंसर ओप्सन नमबर A अगला है कोश्चन कि उडान बिंदू से 300 मीटर की दूरी से देखे जाने पर उर्धु दिशा में उपर की ओर जा रहे एक गर्म हवा के गुबारे का उन्यान कुन प्रातर 10 बजे 30 डिगरी से बदल कर प्रातर 10 बच के 2 मिनट पे 60 डिगरी हो जाता है तो उर्धु दिशा हमें गुबारे की चाल ग्यात करें चलिये से सॉल्व करते हैं मान लिया जा यहां पे वो बिंदू है यहां से 300 मीटर की दूरी है यह हो गया आपका 300 मीटर की दूरी यहां से अगर मान लिया जा एक गुबारा देखा गया जस्ट यहां पे एक गुबारा देखा गया और फ चिक है और यहां से देखा जा रहा है तो इस time कुछ और था कुन और इस time कुछ और हो गया तो 10 बजे कहा क्या यह 30 डिगरी का था और फिर यह जब 10 बज के 2 मिनट हुआ तो यह हो गया 60 डिगरी का ओके अब इसे के अगर नाम दे देते हैं तो सौरी थोड़ा सा मैनेज कर ली है तो यह हो गया A आप इसे B इसे C और इसे आप D मान सकते हैं ओके अब हम चलते हैं यहां पर कोई भी तिरभुज में चलिए पहले BC और D में BC और D में चलते हैं तो 10 का फॉर्मला लगाएंगे 10 30 डिगरी इक्वल टू लगाते हैं तो कितना यह BC और बटे यह हो जाएगा CD ओके अब यहां पर 10 30 का मान 1 बाई रूट 3 होता है और BC का मान तो कुछ दिया नहीं है निकालना है आपको और CD का मान 300 दे दिया गया है अब BC इक्वल टू आप क्या लिख सकते हैं कि 300 बाई रूट 3 अब रूट 3 से अगर आप हटाना चाहते हैं तो आप रूट 3 से अब यहां पर देखिए फिर चलते हैं इस बड़े वाले तिर्भुज में ACD में तिर्भुज AC और D में तो इसमें चलेंगे 1060 डिग्री से 1060 में हो जाएगा क्या AC बटे CD यहां से लेकर यहां तक और बटे यह 60 डिग्री का मान होता है रूट 3 AC का मतलब क्या AB और पलस BC तो AB का मान पता नहीं है BC का मान निकला है 100 और रूट 3 और बटे इसका CD का तो 300 है ही क्रोस में कीजे मल्टिप्लाएं तो यह 300 रूट 3 और बराबर AB पलस 100 रूट 3 आ जाएगा अब AB इक्वल टू यह इधर आके माइनस हो जाएगा तो 200 रूट 3 आ गया अब एक चीज आप से क्या कहा गया कि उर्दूदे सामें गुबारे की चाल यानिकि गुबारा यहां था और यहां से यहां चला गया तो इसका स्पीड तो चाल बराबर क्या होगा दूरी बटे समय दूरी कितना दूरी तो यही तै किया है ना 10 से अब मतलब 2 मिनट में 10 से 10 2 तक यानि 2 मिनट में जितनी दूरी तै की गई तो दूरी तो AB आपका कितना निकल गया 200 रूट 3 और सम से multiply करना होगा और root 3 का मान आप रख लीजेगा 1.732 और जब आप इसे total को solve करेंगे तो आपका आज आएगा हलांकि 2.88 something करके आएगा तो आप इसे लगभग में मार सकते answer 2.9 meter per second क्योंकि और option में है ही नहीं तो option number D हो जाएगा इसका answer अगला है question कि एक निश्चित धनडासी पर दो वर्स का चक्रविर्धी व्याज 309 और साधारन व्याज 300 होता है तो वार्सिक व्याज की दर ग्यात करें चलिए अब यहाँ पर first में दे देते हम यहाँ पर SI का और यह हो गया second year यहाँ पर CI का तो SI क्या होता है कि हमेशा equal ही होता है तो दो साल का अगर अपका 300 है तो पड़ते एक साल कितने का 150 उर्पे का तो यह 150 हो गया और यह भी 150 हमेशा यह equal होता है first साल का SI और CI दोनों equal होता है तो यह भी 150 हो जाएगा जबकि दो साल का CI 309 तो 309 में अगर एक साल का 150 है तो दूसरे साल का कितना हो जागा 159 देखें आपे विर्दी कितनी की हो रही है रेट निकालना आपको 9 की तो विर्दी कम पे हमेशा याद रखे से into 100 पच्चा से कार दिये दो बार में और इसे तीन बार में तीन से कार दिये तीन बार में तो कितना हो जागा रेट इसका 6 % आंसर नंबर ए अगला है question कि 3 की power x into 3 की power y equal to 243 4 की power x into 8 की power y equal to 4096 तो इसमें x और y का मान आपको निकालना है चलिए आप याद रखें जब base equal हो तो गुना में power add होता है तो यहाँ पे 3 की power x plus y हम लिख सकते हैं equal to 243 को आप 3 की power 5 लिख सकते हैं बेस सेम है तो कट हो जाएगा अब यहाँ पे x plus y का मान आगया 5 यह समीकरन एक हो गया अब दूसरी बात यहाँ पे 4 की power x है और 8 की power y बेस तो सेम है नहीं तो इसको सेम बना लीजिए क्या आप 4 को 2 का square लिख सकते हैं तो 2 का square होगा तो 2 इसकी power 2x हो जाएगी और multiply 8 को आप 2 का cube लिख सकते हैं तो 2 पे power 3y हो जाएगा और 4096 को आप 2 की power 12 लिख सकते हैं अब यह भी बेस सेम हो गया तो 2 की power 2x और plus 3y equal to 2 की power 12 बेस सेम है कट हो जाएगा तो 2x plus 3y equal to 12 यह हो जाएगा समीकरन आपका दू अब आपको x और y का मान निकालना है तो दोनों में से किसी को भी आप equal कर दीजे अगर y को equal करना चाता है तो आपको 3 से multiply करना होगा तो 3 से multiply कीजेगा तो 3x plus 3y equal to 15 यह यहाँ पे आ जाएगा अब यहाँ पे सेम लिख दीजे 2x plus 3y equal to 12 सबका चिन क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यहाँ पे 15 हो जाएगा मैंने 5 लिख दिया 5 x 3 इसमें भी multiply होगा तो 15 हो जाएगा यह कट हो जाएगा यहाँ बचेगा x equal to यहाँ पे कितना हो जाएगा 3 X का मान कितना आ गया 3 Y का मान आपको निकालना है ऐसे भी आपको देख लीजे यहाँ पर option में एक ही option में first में 3 नजर आ रहा है तो C आप answer color कर सकते हैं संतुष्टी के लिए आप Y का मान भी निकाल लीजे कोई भी समिकरन से चलिए तो X plus Y equal to 5 है X का मान 3 plus Y equal to 5 तो Y equal to यह इधर जाके क्या हो जाएगा 2 यनि कि X और Y का मान कितना आ गया 3 और 2 answer option number C अगला है question कि नल एक इसी टंकी को 20 मिनट में भर सकता है जबकि नल भी इसे 5 लीटर परती सेकंड की दर से पानी बाहर निकालता है पूरी तरह से खाली टंकी में दोनों नल एक साथ खोल दिये जाएं तो टंकी 100 मिनट में भर जाती है टंकी की धारिता कितनी है अब देखें आपे अगर जो नल A है उसे टंकी में भरने दिया जाए तो वो 20 मिनट में टंकी को भर देता है लेकिन कहता है जबकि एक B नल है इसमें से 5 लिटर परती सेकेंड की दर से पानी को बाहर यानि कि बाहर निकालना मिस खाली कर सकता है उस रेट से 5 लिटर परती सेकेंड के रेट से और कहता है पूरी अगर खाली टंकी है उसमें दोनों नल को अगर खोल दिया जाए तो 100 मिनट में टंकी भर जाती है means A है प्लस भरने वाला और B है खाली करने वाला दोनों को अगर खोल दिया जाए तो भी 100 मिनिट में टंकी भर जाती है तो आपना सबसे पहले काम कीजे B का निकाल लीजे कि अगर इसे खाली करने दे दिया जाए तो कितना टाइम लगाएगा ये खाली करने में तो एक का तो सिंपल है निकालने के लिए तो 20 गुने 100 और बटे 100 माइनस 20 कर दीजे आप तो 20 गुने 100 बटे हो जाएगा यहाँ पर 80 इसे कर दीजे 4 टाइम में 4 से कर दिए 24 टाइम में बी का कितना निकल गया 25 यानि 25 मिनट में ये टंकी को खाली कर सकता है लेकिन आपको क्या निकालना है टंकी की धारीता अब देखें हाँ पर 5 लीटर पर 30 सेकेंड यानि कि 1 सेकेंड में ये 5 लीटर पानी बाहर निकालता है तो 25 मिनट को अगर सेकेंड में चेंज करें तो 60 से multiply करना होगा तो 1500 सेकेंड हो जाएगा तो एक सेकेंड में जो 5 लीटर निकालता है तो 1500 सेकेंड में कितना लीटर पानी निकालेगा तो 1500 और गुने 5 यानि कि 7500 लीटर और टंकी में जितनी पूरी तरह भरी हुई है उतनी पानी को न वो निकालेगा क्योंकि ये 25 मिनट हमने क्या निकाला कि पूरी टंकी को वो खाली कर सकता है यानि कि पूरी टंकी में कितना पानी है 7500 लीटर आंसर हो जाएगा option number C अगला है कोशन कहता है एक व्यापारी किसी वस्तु का विक्रैमूल करैमूल से 10% अधिक अंकित करता है बेशते समय वह कुछ बट्टा देता है और उसे एक परतिशत की हानी होती है उसने निम्न बट्टा दिया मैंस आपको निकालना है कि बट्टा कितने का दिया चलिए CP को आप मान लीजे 100% और अगर इससे 10% अधिक अंकित करता है का मतलब क्या हो market price तो 110 अंकित किया अब आप जान लीजे कि जो भी हमें profit या loss होता है वो होता है cost price पे और जो भी हम discount देता है वो market price पे तो मान लीजे कि X% का आपने दिया discount तो अगर 100 में खरीदा और 90 1% का अगर loss हुआ है तो आप बेचेंगे उसे कितने में 99% में और अगर 110 है MRP और X% का अब discount देते हैं तो बेचेंगे कितने में इतने में बेचेंगे यह दोनों का दोनो SP 100 100 cancel यह 0 और 0 cancel 11 से cut कर दीजे 9 time में तो यहाँ पे 90 equal to क्या हो जाएगा 100 minus X तो X equal to कितना हो जाएगा यह इधर आके minus हो जाएगा तो 10% यहनि discount कितना निकल गया हमारा 10% option number B अगला है question कि A और B कोई कारी 20 दीन में पूरा कर सकते हैं A ने 10 दिन कारी किया तथा सेस काम B द्वारा 25 दीन में पूरा किया गया तो B अकेला पूरा कारी कितने दिन में कर सकता है अब देखे आपका अलग-अलग तो किसी का मालूम नहीं है कि A कितने दिनों में कर सकता है या B कितने दिनों में कर सकता है B का तो पूछी रहा है A और B के बारे में बता दिया है कि अगर दोनों करे न तो 20 दीन में काम complete हो जाएगा अब कहता है A 10 दिन तक काम किया बाकी के काम जो इतने भी बचे वो B 25 दिन में complete किया है एक काम करते हैं A और B दोनों को हम 10 दिन काम करवा लेते हैं तो 10 दिन में कितना काम हो जाएगा 10 बटे 20 यनि की half काम हो जाएगा हाफ काम हो गया तो सेस कितना हाफ बच जाएगा अपके पास अब देखें सेस काम को A से तो हमने 10 दिन यहाँ पर करवा लिया ना लेकिन हाँ साथ ही साथ B ने भी 10 दिन काम किया अच्छा A के 10 दिन काम करने के बाद B 25 दिन काम किया है तो B 25 दिन में तो 10 दिन हमने यहाँ पर करवा ही लिया तो बाकी के काम बचे 15 दिन के लिए न तो B जो है हाफ काम को करता है 15 दिन में तो B पूरे काम को कितने दिन में करेगा 30 दिन में तो आंसर हो जाएगा इसका 30 दिन option नमबर B तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना न भूले दन्यवाद